नमस्कार दोस्तों, Vikram Competition Classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे SSC CHSL का 24 मई 2022 का 1st Shift का क्वेश्चन। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 दिया हुआ है, एक परीक्षा के लिए 15 लड़के और कुछ लड़कियां उपस्थित हुए। लड़कों का औसत स्कोर 26 था, लड़कियों का औसत स्कोर 36 था, जबकि संयुक्त औसत स्कोर 30 था। परीक्षा में कितनी लड़कियां शामिल हुई? चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन बनाना शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है कि एक परीक्षा में 15 लड़के शामिल हुए और कुछ लड़कियां। लड़कों का यहाँ पे लिख रहे हैं बॉयज और यहाँ लिख रहे हैं गर्ल्स। बॉयज़ का जो एवरेज दिया है वो कितना है 26 और गर्ल्स का जो एवरेज है वो है 36। और टोटल दोनों का जो एवरेज है, टोटल का एवरेज हम लोग को दिया हुआ है कि क्या है 30। यहाँ से हम लोग क्रॉस माइनस कर लेंगे, कितना जाएगा 36 में से 30 जाएगा 6, 30 में से 26 जाएगा 4। रेशियो में इसको काट के निकाल देंगे तो दो तिया छः, दो दूना चार। ये रेशियो आ गया लड़का का और ये रेशियो आ गया लड़की का। क्वेश्चन में दिया था कि लड़कों की संख्या कितना है 15, हम लोग को जो 3 दिख रहा है वो रियल में कितना दिया है 15। तो हमसे पूछा लड़कियों का बताइए, 3 से अगर 15 हो रहा मतलब ये 5 गुना, तो लड़की भी कितना हो जाएगा ये 2 से 5 गुना, यानी कितना हो जाएगा दो पच्चे दस, यानी कितना लड़की थी 10। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 दिया है 8,925 का ऋण दो समान अर्धवार्षिक किस्तों में चुकाया जाना है। यदि ब्याज अर्धवार्षिक, अर्धवार्षिक रूप से 8% प्रति वर्ष की दर से संयोजित किया जाता है तो प्रत्येक किस्त कितनी होगी। दिया हुआ है रेट ऑफ इंटरेस्ट 8% पर एनम। यदि हम आप हाफ ईयरली काउंट करें तो ये कितना हो जाएगा 4%, और यदि 4% को फ्रैक्शन में लिख देंगे तो ये कितना हो जाएगा 1/25। कहने का मतलब यदि मेरा प्रिंसिपल 25 है तो ये एक साल में कितना हो जाएगा 26। लेकिन दो बराबर वार्षिक किस्त में बोला है तो अगर दूसरा साल रखे तो ये कितना हो जाएगा 25 का स्क्वायर यानी कि 25 गुना 25, तो अमाउंट कितना बन जाएगा 26 गुना 26। क्वेश्चन में दिया है कि यहाँ पे किस्त जो है वो बराबर है, यानी कि अगर हम देखें यहाँ पे डबल 26 है तो यहाँ का किस्त जो होगा ये भी कितना होना चाहिए डबल 26 होना चाहिए। अगर हम यहाँ पे 26 से गुना करते हैं तो यहाँ भी 26 से गुना करना होगा। इस तरह से प्रिंसिपल कितना आ जाएगा तो पच्चीस छः डेढ़ सौ, पच्चीस दूना पचास, पचास और पंद्रह पैंसठ, और यहाँ पे 25 का स्क्वायर यानी कि 625। तो टोटल प्रिंसिपल कितना हो गया पाँच, पाँच दो सात, छः और छः बारह। और यदि किस्त का बात करें तो 26 का स्क्वायर यानी कितना हो जाएगा 676। हम देखिए कि यही मेरा प्रिंसिपल है, और जो कि क्वेश्चन में कितना दिया है प्रिंसिपल आठ हज़ार नौ सौ पच्चीस। तो पूछा कि प्रत्येक किस्त बताइए, किस्त कितना का है, छः सौ छिहत्तर बराबर कितना, सॉल्व करेंगे eight nine two five into six seven six divide by one two seven five. ये वाला इससे पूरा कट जाएगा, काटेंगे अगर तो सात से ये पूरा पूरा काट देगा, सात पच्चीस पैंतीस, सात सत्ते उनचास, उनचास और तीन बावन, सात दूना चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस, सात इक्कीस सात, सात और एक आठ, कितना बार में कट गया ये, सात बार में। इसको इससे गुना कर देंगे कितना हो जाएगा, सात छः बयालीस, सात सत्ते उनचास, उनचास और चार तिरपन, सात छः बयालीस, बयालीस और पाँच कितना हो जाएगा, बयालीस पाँच सैंतालीस, तो कितना आ जाएगा फोर सेवन थ्री टू। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। बोला एक फुटकर विक्रेता कमीजों पर इस प्रकार से छूट देता है, तीन खरीदे दो मुफ्त पाए, छूट प्रतिशत क्या है। चलिए देखिए इसमें हम लोग को डिस्काउंट परसेंट पूछा है कि तीन वस्तु पे यदि दो वस्तु फ्री दिया जा रहा है तो डिस्काउंट परसेंट क्या होगा। चलिए क्वेश्चन में क्या दिया है कि तीन वस्तु खरीदने पर दो वस्तु फ्री है, तीन वस्तु खरीदने पर दो वस्तु फ्री। हम लोग डिस्काउंट परसेंट निकालना है तो डिस्काउंट लिखेंगे, डिस्काउंट कितना का दे रहा है, दो का डिस्काउंट है दो का, और टोटल कितना हो जाएगा तीन और दो पाँच, तो मार्क प्राइस टोटल पाँच, परसेंट के लिए सौ से गुना करके साइन लगा देंगे तो पाँच ये कट जाएगा बीस बार में, डिस्काउंट परसेंट कितना आ जाएगा चालीस परसेंट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। फोर नंबर में डी आई दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। बोला एक समूह की औसत आयु में चार वर्ष की वृद्धि तब हो जाती है जब उस समूह में बत्तीस वर्ष की आयु वाले एक व्यक्ति के स्थान पर छप्पन वर्ष की आयु वाला कोई अन्य व्यक्ति शामिल हो जाता है, तो समूह की सदस्यों की संख्या याद कीजिए। चलिए क्वेश्चन में दिया है कि एक बत्तीस वर्ष का व्यक्ति जाता है और इसके बदले में छप्पन वर्ष का व्यक्ति आ जाता है, तो हम बोले एज में कितना बढ़ गया है, तो बोलेंगे बत्तीस से गया है और छप्पन आया है, तो कितना एज वाला आया है, मतलब एक्स्ट्रा कितना लाया, तो छः में से दो गया चार, पाँच में से तीन गया दो, चौबीस वर्ष जो है अधिक हुआ है। लेकिन क्वेश्चन में क्या दिया है कि प्रत्येक का चार वर्ष ही बढ़ता है, चौबीस बढ़ा है टोटल और सब में चार चार बढ़ा है, तो टोटल कैंडिडेट कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा छः। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। बोला पच्चीस मीटर लंबी सीढ़ी का पाव इमारत के आधार से सात मीटर दूर है, यदि सीढ़ी का शीर्ष चार मीटर फिसल जाता है तो सीढ़ी का पाव कितनी दूरी तक खिसकेगा। क्वेश्चन दिया है कि 25 मीटर सीढ़ी का पाव इमारत के आधार से सात मीटर दूर है। जैसे अगर हम बोले कि ये इमारत है और इमारत से कितना दूरी पर सीढ़ी है, सात मीटर की दूरी पर सीढ़ी है, और सीढ़ी का जो पाव दिया है ये है सीढ़ी, सीढ़ी का कितना दिया है, तो दिया है सीढ़ी का पच्चीस मीटर है। अब क्वेश्चन में क्या बोला, क्वेश्चन में बोला कि ये जो अगर हम देखें ये 25 है, ये 7 है, तो ये जो दूरी आएगा यहाँ से लेके ये वाला, ये कितना हो जाएगा हम लोग का 24, ट्रिपल एट बन जाएगा, सात चौबीस पच्चीस, ये पच्चीस है, ये सात है, ये कितना हो जाएगा चौबीस। अब क्वेश्चन में बोला है कि यदि शीर्ष जो है चार सेंटीमीटर खिसक जाता है, कहने का मतलब ये बीस है, अगर ये चार यहाँ खिसक जाएगा तो ये कितना बचेगा बीस, चौबीस में से अगर चार खिसक जाएगा तो यहाँ से यहाँ तक का दूरी कितना बचेगा बीस। अगर ये यहाँ से खिसकता है तो ये जो दिख रहा है हम लोग को पाव, ये भी क्या होगा खिसकेगा। इसी के बारे में पूछा है कि ये खिसक करके कितना दूरी पे जाएगा। हम ले अगर ये यहाँ से खिसकेगा तो कुछ यहाँ से लेकर के ये आगे बढ़ेगा, और आगे बढ़ेगा तो इसका लंबाई में तो कोई चेंज नहीं आएगा। ये अगर 25 था तो अभी भी कितना रहेगा 25 ही रहेगा, लेकिन ये जो यहाँ तक जो हम लोग का दूरी था अब ये थोड़ा सा इधर आगे बढ़ जाएगा। अब ध्यान दीजिए कि ये अगर 25 है, अब नया ट्रायंगल कुछ इस प्रकार से बन गया कि ये अगर 25 है, ये 20 है, ये 25 है, ये 20 है, तो ये दूरी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 15। तीन चार पाँच से ट्रिपल एट बन जाएगा कि 20 25 से ये कितना बनेगा 15। अब ध्यान दीजिए यहाँ तक का दूरी कितना था सात, और ये यहाँ तक दूरी है 15, तो ये वाला दूरी पूछा है कि ये कितना दूर खिसकेगा, तो ये कितना जाएगा आठ, पंद्रह में से ये सात चला जाएगा, ये दूरी हो जाएगा आठ सेंटीमीटर या मीटर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। बोला एक कक्षा में उनतीस लड़के और इक्कीस लड़कियां हैं, गणित में लड़कों के औसत अंक 89 है जबकि लड़कियों के औसत अंक इक्यानवे है। गणित पूरी कक्षा के गणित में पूरी कक्षा के औसत अंक क्या होगा। चलिए पूरी कक्षा का एवरेज पूछा है, दिया हुआ है उनतीस लड़के और इक्कीस लड़कियां हैं, गणित में लड़कों का औसत, यहाँ पे लिख रहा है बॉयज और यहाँ लिख रहा है गर्ल्स। बोला लड़कों का औसत अंक 89 है, लड़कियों का 91 है। ये लिखे हम लोग एवरेज और नीचे लिखते हैं इसका रेशियो कि 29 बॉयज है और गर्ल्स कितना है 21। निकालना हम लोग को बीच वाला का एवरेज यानी टोटल का एवरेज निकालना है। करते क्या है कि जब भी बीच वाला पूछे तो ये दोनों जो रेशियो होता है इसका योग इसके डिफरेंस के बराबर होता है। नीचे वाला का योग कितना हो जाएगा, तो नीचे वाला का योग होगा पचास और अंतर कितना का हो जाएगा, अंतर हो जाएगा दो का, यानी पचास बराबर कितना हो जाएगा दो। तो इसको निकाल लीजिए या फिर इसको, अगर हम ट्वेंटी नाइन बराबर निकाल लेते हैं तो कितना आ जाएगा, तो दो गुना ट्वेंटी नाइन डिवाइड बाय पचास। सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो दो पचे, या तो फिर इसको अगर हम देखें पचास है, इसको क्या करेंगे कि अगर सौ बनाना है तो नीचे भी दो से गुना कर देंगे और ऊपर भी दो से गुना कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो दूना चार यानी कि चार नवा छत्तीस, चार दूना आठ, आठ और तीन ग्यारह, और ये सौ बन जाएगा तो दो अक्षर के बाद पॉइंट यानी कितना हो जाएगा वन पॉइंट वन सिक्स। इसका वैल्यू कितना आ गया वन पॉइंट वन सिक्स। अब क्या करेंगे कि इसमें से घटा देंगे, क्योंकि ये दोनों में से बड़ा ये है तो बड़ा में से घटाना होता है, तो घटा देंगे इसमें से कितना आ जाएगा, इक्यानवे में से अगर इसको घटाएंगे तो ये हो जाएगा पॉइंट एट फोर, ये हो गया दो और ये आ जाएगा कितना eighty nine point eight four, ये हो जाएगा हम लोग का आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट दिया है in triangle A B C if the three sides are A equal to five, B equal to seven and C equal to three, what is the angle B. चलिए सोल्व करते हैं इसको। क्वेश्चन में दिया है एक ट्रायंगल है A B C, A B C, हम जानते हैं ये अगर एंगल ए है तो इसके सामने वाला साइड ए होगा और हम लोग को साइड दिया है कितना पाँच, बी के सामने वाला साइड ये कितना है सात और सी वाला कितना है तीन। हम लोग से ये पूछा है एंगल बी, एंगल बी का वैल्यू क्या होगा। तो देखिए डायरेक्ट इसको हम लोग लगा देंगे कोसाइन का रूल। यदि हम लोग को एंगल बी निकालना है तो कोसाइन का रूल बोलता है कि अगर हमको कोस बी निकालना है तो क्या हो जाएगा, तो कोस बी निकालने के लिए इसको और इसका स्क्वायर यानी कि पाँच का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर और इसमें माइनस कर देंगे सामने वाला का स्क्वायर यानी कि सात का स्क्वायर। अब बटा में गुना कर देते हैं दो गुना ये दोनों यानी कि तीन गुना पाँच, तो कितना हो जाएगा पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तीन का स्क्वायर नौ, तो पच्चीस और नौ कितना आ जाएगा चौंतीस माइनस उनचास और बटा में दो तिया छः, छः पचे तीस, यहाँ से डिवाइड माइनस करेंगे हम लोग कितना जाएगा नौ में से चार गया पाँच, चार में से तीन गया एक, डिवाइड बाय तीस। और देखिए ये माइनस का रहेगा तो यहाँ से कट के आ जाएगा ये कितना माइनस वन बाई टू, और minus one by two cos B में अगर हो, कोस में देखें तो माइनस वन बाई टू का मतलब होता है एक सौ बीस डिग्री। यही हो जाएगा हम लोग का आंसर। देखिए ऑप्शन में यहाँ पे बारह सौ दिया हुआ है, वो बारह सौ नहीं बल्कि एक सौ बीस डिग्री होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number nine. Question number nine algebra का क्वेश्चन है, चलिए इसे हम लोग देखते हैं। दिया हुआ है x plus y plus z equal to zero, तो हमसे पूछा है एक्स स्क्वायर बटा में y z plus y square बटा में z x plus z square बटा में एक्स वाई चलिए सॉल्व करते हैं इसको। यदि हम देखें कि यहाँ से नीचे से सबका अगर एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम क्या आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा एक्स वाई जेड। यहाँ पे वाई जेड है तो यहाँ कितना से गुना होगा, एक्स से, और एक्स से गुना हो जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, एक्स क्यूब प्लस यहाँ पे जेड एक्स है तो यहाँ क्या बचेगा, वाई, वाई से इसको गुना करेंगे तो ये क्या कितना बन जाएगा, वाई का क्यूब। ये एक्स वाई है तो बचेगा जेड, जेड का गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, जेड का क्यूब। अच्छा ये हम लोग को देखें कि एक्स क्यूब वाई क्यूब और जेड क्यूब, अगर हम लोग को x plus y plus z, x plus y plus z अगर जीरो दिया है तो x cube plus y cube plus z cube, इसका वैल्यू कितना हो जाता है, थ्री एक्स वाई जेड। क्या आ जाएगा, थ्री एक्स वाई जेड। बस इसी का वैल्यू यहाँ पे बैठा देंगे, कितना हो जाएगा, थ्री एक्स वाई जेड और बट्टा में कितना है, एक्स वाई जेड। ये x y z x y z खत्म, आंसर कितना आ जाएगा, थ्री। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। बोला एक शिष्य ने एक अंक को पाँच बटा तीन के बजाय तीन बटा पाँच से गुना कर दिया, गणना में हुई प्रतिशत त्रुटि क्या है। चलिए देखिए बोला क्या है कि एक संख्या को एक शिष्य ने पाँच बटा तीन से गुना करने के बजाय गुना कर दिया किससे, तीन बटा पाँच से। गुना करना था पाँच बटा तीन से, कर दिया है तीन बटा पाँच से। तो डायरेक्ट क्या करते हैं, ये वाला इधर गुना हो जाएगा, कितना जाएगा पच्चीस, और ये इधर गुना हो जाएगा तो तीन तिया नौ, यानी लाना चाहिए था पच्चीस, लाया है नौ, तो कितना का गलती किया है, पच्चीस में से नौ चला जाएगा यानी सोलह, और ये गलती किस पे हुआ है, पच्चीस पे, परसेंट के लिए तो सॉल्व करेंगे, पच्चीस से पच्चीस चौके सौ, कितना जाएगा, सोलह चौके चौंसठ परसेंट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह नंबर में डी आई दिया है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं बारह। बोला एक गोले का आयतन नौ सौ बहत्तर पाई सेंटीमीटर क्यूब है, तो इसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। दिया हुआ है गोले का आयतन, अगर गोले का वॉल्यूम का बात करें, वॉल्यूम क्या होता है, four by three pi r cube, ये होता है गोला का आयतन। देखिए अगर हम लोग फोर बाई थ्री पाई का वैल्यू ऐसे ही रहने देते हैं और ये है आर क्यूब इक्वल टू कितना दिया हुआ हम लोग को, नौ सौ बहत्तर पाई। चलिए सॉल्व करेंगे, ये पाई से ये पाई खत्म, चार से अगर इसको काट दे कितना बार में कट जाएगा, चार दूना आठ बचा एक, चार चौके सोलह बचा एक, चार तिया बारह। तो आर का cube equal to r cube, ये अगर उधर कर देते हैं तो ये तीन उधर चला जाएगा, यानी तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन दूना छः एक सात। आर क्यूब आ गया कितना, सात सौ उनतीस। तो आर का वैल्यू ये किसका क्यूब है, तो बोलेंगे ये है नौ का क्यूब, तो त्रिज्या कितना आ जाएगा, नौ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन।
दिया हुआ है एम एक्स का power m minus n x का power n equal to zero, और हमसे पूछा है वन बाई एक्स का पावर m plus x का power n plus one by x का पावर m minus x का पावर n। हम एक काम करते हैं, अगर हम यहाँ से x का पावर m निकालना चाहें तो ये जो माइनस का दिख रहा है उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस, यानी कि n x का पावर n हो जाएगा, और ये जो मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। चलिए, तो जहाँ जहाँ x का पावर m दिखेगा वहाँ पे ये वैल्यू पुट कर देंगे। यहाँ पे जैसे हम देखें कि वन बटा में इसका वैल्यू लिख देंगे हम लोग, कितना हो जाएगा, n x का पावर n बटा में m प्लस x का पावर n। यहाँ भी अगर हम पुट कर दें x का वैल्यू तो ये हो जाएगा n x का पावर n बटा में m माइनस x का पावर n। यहाँ से अगर हम लोग कॉमन ले लेते क्या ले सकते हैं, एक बट्टा में x का पावर n कॉमन ले लिए तो इधर क्या बचेगा, n बटा में m प्लस वन ये बचेगा। यहाँ से भी अगर हम नीचे वाला ये जो x का पावर n कॉमन ले लें तो क्या बचेगा, n बटा में m माइनस वन। चलिए यहाँ से अगर हम देखें कि ये एक लाइन और अगर लिख दे तो ये हो जाएगा x का पावर n, अगर ये दोनों का एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम कितना जाएगा m, तो ये हो जाएगा n प्लस m। चलिए यहाँ भी अगर हम बोले कि ये जो है x का पावर n, अगर एलसीएम ले लेंगे तो m और ये कितना हो जाएगा n माइनस एम। आगे सॉल्व करेंगे, अगर हम देखें कि यहाँ भी m है यहाँ भी m है, दोनों का अगर हम कॉमन ले लें, क्या कॉमन ले लें, जैसे हम बोले कि एक लाइन और थोड़ा लिख दे रहे हैं कि x का पावर n, यहाँ भी m है यहाँ भी m है, तो इसका भी और इसका दोनों का अगर हम कॉमन ले लिए और यहाँ m भी कॉमन ले लें तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा n प्लस एम और यहाँ पे क्या बचेगा, ये बचेगा n माइनस एम, ये बचेगा। अब हम लोग एक काम करते हैं, ये दोनों का अगर हम देखें कि ये तो हम लोग ब्रैकेट में ले लिए, ये सबको क्या किए बाहर में ले लिए हम लोग। चलिए अब यहाँ से अगर हम बोले कि ये जो मल्टीपल डिवाइड में दिख रहा है वो क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, यानी कि m हो जाएगा ऊपर और नीचे में क्या बचेगा, x का पावर n। और यहाँ पे ये दोनों का क्या करेंगे हम लोग, ये दोनों का अगर हम एलसीएम ले लेंगे तो n plus a plus b, जैसे n प्लस एम है और n माइनस एम है, यानी a plus b a minus b, इसका क्या हो जाएगा, तो बोल सकते हैं ये हो जाएगा a square minus b square.
ये वाला इधर गुना हो जाएगा यानी ये हो जाएगा एन माइनस एम प्लस ये वाला इधर गुना हो जाएगा यानी कि एन प्लस एम। यहाँ पे अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये प्लस का एम माइनस का एम खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा इधर दिखा दे रहे हैं कि ये क्या बचेगा, तो बोलेंगे यहाँ तो एम बचा हम लोग का और नीचे में एक्स का पावर एन, और इधर क्या बचेगा तो एन एन यानी कि टू एन बटा में N square minus M square. अब इसको अगर गुना कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा टू एम एन या फिर एन एम और बटा में ये तो कॉमन है एक्स का पावर एन और इधर बचेगा N square minus M square. तो ये हो जाएगा हम लोग का आंसर। टू एन एम भी बोल सकते हैं या टू एम एन भी बोल सकते हैं, यही आंसर हो जाएगा हम लोग का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। दिया हुआ है छत्तीस सेंटीमीटर, अठारह सेंटीमीटर और बारह सेंटीमीटर विमाओं वाले धातु के एक ठोस घनाभ को पिघलाकर छः सेंटीमीटर भुजा वाले घन ढाले जाते हैं। इस प्रकार बने घनों की संख्या ज्ञात कीजिए। दिया हुआ है छत्तीस सेंटीमीटर, अठारह सेंटीमीटर और बारह सेंटीमीटर विमाओं वाले धातु को पिघलाकर एक घन बनाया जाता है। देखिए हम लोग को दिया हुआ है, अगर घनाभ का आयतन देखें हम लोग को दिया हुआ है कितना कितना साइड है, छत्तीस, अठारह और बारह। मतलब जो भी घनाभ का आयतन होगा वही क्या होगा, घन के आयतन के बराबर होगा। घन का आयतन क्या होता है, तो साइड का क्यूब। तो अगर साइड का क्यूब देखिए कि हम लोग को दिया हुआ है छः गुना छः गुना ये छः, तो ये तो घन का जो है क्यूब बन गया, ये आयतन हो गया उसका। लेकिन पूछा कि कितना इस तरह का क्यूब बनेगा, कितना घन बनेगा, तो हम बोले क्या किया, नंबर ऑफ क्यूब जो है गुना कर दिया, इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम क्या होगा बराबर। ये पूछा है कि कितना घन बनेगा, काट देंगे छः से छः दूना बारह, छः से छः तिया अठारह और छः से छः छक छत्तीस। तो यहाँ से नंबर ऑफ क्यूब आ जाएगा दो तिया छः, छः छक छत्तीस, कितना पीस बनेगा थर्टी सिक्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। दिया है thirty six P square plus forty nine Q square six P plus seven Q six P minus seven Q. चलिए अगर इसको हम लोग सॉल्व करें, देखिए ये अगर हम ले ले, ये ए है ये बी है, तो ए प्लस बी और ये क्या हो जाएगा A minus B, A plus B A minus B क्या होता है, तो ये हो जाता है A square minus B square. A plus B A minus B क्या होता है, A square minus B square. ये है पी, इसका वैल्यू दिया हुआ है।
ये हो जाएगा छत्तीस पी स्क्वायर माइनस सात का उनचास क्यू स्क्वायर, ये आ जाएगा। ये दोनों को सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, इतना। और यहाँ पे ऑलरेडी हम लोग को दिया हुआ है कितना, छत्तीस पी स्क्वायर प्लस उनचास क्यू स्क्वायर। तो यहाँ से अगर देखें तो ये भी अगर हम लोग इसको ए ले ले, इसको बी ले लेते, ये हो जाएगा ए प्लस बी और ये हो जाएगा ए माइनस बी। तो फिर से बन जाएगा ये कि A plus B A minus B क्या होता है, तो A square minus B square. छत्तीस का जब स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा बारह सौ छियानवे, और पी का जब स्क्वायर है स्क्वायर और हो जाएगा तो कितना हो जाएगा पी का पावर फोर, यानी कि ए प्लस बी का और ए माइनस बी जब गुना होगा तो क्या बन जाएगा A square minus B square. उनचास का जब स्क्वायर करेंगे तो इसका ये देख लेंगे कि पचास का नियरेस्ट में है तो कितना हो जाएगा जीरो एक, और पच्चीस से एक कम हो जाएगा यानी कितना हो जाएगा चौबीस। तो यहाँ से आ जाएगा ये क्यू का पावर फोर, यही हम लोग का आ जाएगा आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में हम लोग को डी आई दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। बोला ए किसी कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकता है, बी उसी कार्य को छत्तीस दिन में पूरा कर सकता है, दोनों मिलकर के कितना दिन में पूरा करेगा। दिया है कि ए किसी कार्य को बारह दिन में, बी किसी कार्य को छत्तीस दिन में, तो डायरेक्ट इसको बना सकते हैं कि ए बारह दिन में, बी छत्तीस दिन में, दोनों मिला के पूछा है तो क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर देते हैं, कितना हो जाएगा अड़तालीस। काटेंगे बारह से बारह चक अड़तालीस, चार से चार नौ छत्तीस, आंसर कितना आ जाएगा नाइन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्टीन। दिया ग्यारह मीटर त्रिज्या वाला एक स्तंभ पच्चीस मीटर ऊंचा है, इसे बनाने में कितनी सामग्री का उपयोग किया जाएगा। चलिए एक हम लोग को पिलर बनाना है, स्तंभ बनाना है। पिलर कहने का मतलब है कि ये हम लोग का क्या कहलाएगा, ये अगर पिलर है तो ये पिलर बन जाएगा हम लोग का किस शेप का हो जाएगा, तो बोलेंगे ये हम लोग का बन जाएगा बेलन यानी कि सिलेंडर। और सिलेंडर का हमको निकालना है इसका वॉल्यूम, क्योंकि इसमें पूछा कि कितना मटेरियल लगेगा। वॉल्यूम क्या होता है, तो वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच। चलिए बस बैठा देंगे हम लोग का आंसर आ जाएगा। कितना हो जाएगा बाईस बट्टा में सात, आर आर का वैल्यू देखिए त्रिज्या हम लोग को दिया है कितना हो जाएगा ग्यारह गुना ग्यारह, और ऊंचाई भी हम लोग को दिया है कितना है इक्कीस। सॉल्व कर देंगे तो सात से सात या इक्कीस। देखिए अगर इसको गुना करना चाहे, हम बोले कि बाईस नहीं, इसको अगर हम दो पार्ट में तोड़ ले ग्यारह गुना दो तो ये बाईस हो जाएगा। अब ये देखिए ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह, ये तो ग्यारह का क्यूब हो जाएगा यानी कि वन थ्री थ्री वन हो जाएगा, और बचा यहाँ पे दो और यहाँ पे तीन, तो दो तिया छः। सॉल्व कर देंगे छः का ही छः, छः तिया अठारह, छः तिया अठारह एक उन्नीस, छः का ही छः और एक सात, कितना आ जाएगा सेवन नाइन एट सिक्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन दिया हुआ है पंद्रह और चौबीस का तृतीय अनुपात क्या है। चलिए थर्ड प्रोपोर्शन पूछा हमसे, दिया हुआ है पंद्रह और चौबीस का तृतीय अनुपात, थर्ड प्रोपोर्शन पूछा है, निकालेंगे। थर्ड प्रोपोर्शन कैसे निकालते हैं, बी का स्क्वायर यानी चौबीस गुना चौबीस बटा में ए, ए यानी कि पंद्रह, काटेंगे तीन से तीन पच्चे पंद्रह, तीन से तीन अठे चौबीस, तो ये कितना हो जाएगा आठ चौके बत्तीस, आठ दूना सोलह और तीन उन्नीस बटा में पाँच। इसको सॉल्व कर देंगे तो पाँच तिया पंद्रह बचा यहाँ पे तीन, यानी कि पाँच, पाँच तिया पंद्रह बचा चार, यानी पाँच अट्ठे चालीस, दो बटा में पाँच, ये हो जाएगा हम लोग का आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। दिया है एक कक्षा में सत्तर परसेंट विद्यार्थी लड़कियां हैं और सत्तर परसेंट लड़कियों ने सॉकर को अपना पसंदीदा खेल चुना है। यदि अंठानवे लड़कियों ने सॉकर को अपना पसंदीदा खेल चुना है तो कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या क्या है। चलिए देखिए हम लोग को दिया हुआ है, बोला कि टोटल स्टूडेंट का सत्तर परसेंट लड़कियां हैं। हम बोले अगर टोटल स्टूडेंट लड़का लड़की मिला के अगर सौ परसेंट है तो इसमें से लड़कियां कितना है सत्तर परसेंट, और इस सत्तर परसेंट लड़कियां का भी सत्तर परसेंट, जितना लड़की है उसका सत्तर परसेंट क्या लिया है सॉकर, और सॉकर लेने वाला का संख्या हम लोग को दिया हुआ है नाइन्टी एट। सॉल्व करेंगे एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो, तो यहाँ से कितना जाएगा सात सते उनचास परसेंट जो कि अंठानवे है। तो पूछा टोटल स्टूडेंट, टोटल यानी कि सौ परसेंट बराबर कितना निकालेंगे, नाइन्टी एट गुना सौ डिवाइड बाय फोर्टी नाइन, यहाँ से ये कट जाएगा दो बार में तो कितना जाएगा दो सौ। Total number of student two hundred. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। दिया a man purchased a cell phone for rupees twenty four thousand five hundred and sold it at a gain of twelve point five percent calculated on the selling price. The selling price of the cell phone was. चलिए देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में बोला है कि एक फ़ोन को, बोला कि एक फ़ोन परचेज किया गया है, एक आदमी एक सेल फोन परचेज किया है चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपया में और उसको बेच दिया है, सोल्ड किया है कितना, साढ़े बारह परसेंट के लाभ में। लेकिन लाभ जो दिया है वो सेलिंग प्राइस के बराबर दिया है, यानी कि जो प्रॉफिट दिया हम लोग को, ये प्रॉफिट कितना है तो सेलिंग प्राइस का दिया है साढ़े बारह परसेंट। साढ़े बारह परसेंट को अगर सॉल्व करेंगे तो यह आ जाएगा वन बाई एट, यानी कि यहाँ से कह सकते हैं कि प्रॉफिट और सेलिंग प्राइस का रेशियो कितना हो जाएगा, तो प्रॉफिट एक है और सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा आठ। तो यहाँ से निकाल लेंगे कि कॉस्ट प्राइस क्या होगा, तो आठ में बेच रहे से बेचने से एक का प्रॉफिट होता है, कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा सात। क्वेश्चन में हम लोग को दिया हुआ है कि कॉस्ट प्राइस कितना था चौबीस हज़ार पाँच सौ, जो हम लोग कॉस्ट प्राइस सात निकाले हैं वो कितना दिया हुआ है चौबीस हज़ार पाँच सौ। तो पूछा है कि बताइए सेलफोन का सेलिंग प्राइस क्या होगा, सेलिंग प्राइस कितना है आठ, यानी आठ का वैल्यू पूछा है। सॉल्व करेंगे two four five double zero गुना एट डिवाइड बाय सेवन, सात से इसको काट देंगे कितना बार में, सात तिया इक्कीस, सात पचे पैंतीस। सॉल्व कर देंगे जीरो जीरो, आठ पचे चालीस, आठ तिया चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस, तो ये आ जाएगा सेलफोन का सेलिंग प्राइस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। बोला एक थोक विक्रेता द्वारा बेची जा रही प्रत्येक वस्तु का अंकित मूल्य तीन सौ रुपया था। थोक व्यापारी एक स्टॉक क्लियरेंस सेल की पेशकश कर रहा था जिसमें प्रत्येक तीन वस्तुएं खरीदने पर एक वस्तु मुफ्त दी जा रही थी। इसके अलावा दस हज़ार रुपये से अधिक की खरीदारी करने वाले किसी भी व्यक्ति को तीन वस्तु खरीदने के एक वस्तु पाए योजना की देय राशि पर दस परसेंट की छूट भी दी जा रही थी। रमेश ने खरीदारी करके रमेश ने खरीदारी की जिसके लिए देय राशि अठारह हज़ार रुपया थी। इस लेन देन के दौरान रमेश को कितने प्रभावी छूट दी गई। चलिए देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है कि कंपनी जो है या क्लियरेंस सेल पे लगाया गया है और क्वेश्चन में बोला है कि तीन वस्तु पे दो वस्तु फ्री दिया जा रहा है, तीन वस्तु पे एक वस्तु फ्री है, तीन वस्तु खरीदने पर एक वस्तु फ्री दिया जा रहा है और जो दस हज़ार से अधिक खरीदेगा उसे दस परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी दिया जा रहा है। तो रमेश क्या किया है कि अठारह हज़ार का खरीदा, मतलब वो दस हज़ार से ज़्यादा खरीदा है तो इसको एडिशनल डिस्काउंट भी मिलेगा और डिस्काउंट कितना का दिया है, एडिशनल डिस्काउंट है दस परसेंट का। तो देखिए ये इतना बड़ा क्वेश्चन सिर्फ जानबूझ करके दिया हुआ था, क्वेश्चन सिर्फ यही दिया है कि तीन में खरीदने पर एक फ्री दे रहा और दस परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट है। तो डायरेक्ट हम लोग यहाँ से निकाल लेंगे, एक डिस्काउंट यहाँ से निकल जाएगा, कितना का डिस्काउंट निकलेगा तो बोलेंगे एक का वस्तु फ्री दे रहा है कितना पे, तीन और एक चार पे परसेंट के लिए, तो एक डिस्काउंट यहाँ से निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा पच्चीस परसेंट, और एक डिस्काउंट पता है दूसरा पता है तो दोनों मिला करके डिस्काउंट निकाल लेंगे, कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस दस माइनस पच्चीस गुना दस डिवाइड बाय सौ। जब दो डिस्काउंट पता हो तो इसका इक्विवेलेंट डिस्काउंट निकाल लेंगे। सॉल्व करेंगे एक जीरो एक जीरो खत्म, पच्चीस और दस पैंतीस माइनस पच्चीस बटा में दस यानी कितना हो जाएगा टू पॉइंट फाइव, पैंतीस में से टू पॉइंट फाइव चला जाएगा, कितना जाएगा थर्टी टू पॉइंट फाइव परसेंट का डिस्काउंट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। बोला रमेश अपने घर से चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गाड़ी चलाता है और पच्चीस मीटर देरी से अपने कॉलेज पहुंचता है। अगले दिन वह अपनी गाड़ी की चाल दस किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा देता है, फिर भी कॉलेज पहुंचने में उसे दस मिनट की देरी हो जाती है। उसका कॉलेज उसके घर से कितनी दूरी पर है?
क्वेश्चन में दिया है कि रमेश अपने घर से 40 के स्पीड से जाता है। जब 40 के स्पीड से जाता है तो उसे 25 मिनट लेट हो जाता है। क्वेश्चन में जब 40 के स्पीड से जाता है तो कितना लेट होता है, 25 मिनट लेट हो रहा है, ये लेट है, ठीक है। चलिए फिर आगे दिया है कि जब वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा देता है, कहने का मतलब जब 40 से जा रहा था 10 बढ़ा देगा तो कितना से जाएगा, 50 की स्पीड से, फिर भी उसे लेट होता है। कितना का लेट होता है, 10 मिनट का लेट हो जाता है। चलिए अब यहाँ समझिए कि जब 40 की स्पीड से गया तो उसे 25 मिनट का लेट हुआ, जब 50 की स्पीड से गया तो उसे 10 मिनट का लेट हुआ। हमने दोनों दूरी तो सेम होगा, स्पीड जो भी रखे दूरी सेम है, दूरी सेम है तो क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे। 4 और 40 और 50 का कितना हो जाएगा, 200। 40 से करेंगे तो 5 बार में और 50 से करेंगे तो 4 बार में। हम लोग यहाँ पे अगर देखें कि ये है स्पीड, ये है डिस्टेंस और ये क्या है टाइम। टाइम में देखें कि अंतर कितना का दिख रहा है तो 5 और 4 में अंतर दिख रहा है 1 का, टाइम में अंतर 1 का है। लेकिन अगर हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें तो क्वेश्चन में पहले 25 और बाद में 10, ये दोनों में अंतर कितना का, पहले 25 मिनट लेट था बाद में 10 मिनट लेट है, तो अंतर कितना का आया, 15 मिनट का। यानी इस एक का जो वैल्यू है, ये एक का वैल्यू कितना दिया है, 15 मिनट। हम ले एक का वैल्यू 15 मिनट है, मिनट को हम लोग घंटा में बदल लेंगे कितना हो जाएगा, एक बटा में साठ। तो एक वैल्यू बराबर इतना दिया है, तो पूछा है दूरी बताइए, दूरी कितना माने थे हम लोग, 200, यानी 200 बराबर कितना, सॉल्व कर देंगे तो पंद्रह बटा में साठ गुना दो सौ और ये वाला इधर आ जाएगा डिवाइड बाई एक, तो काटेंगे पंद्रह से पंद्रह चौके साठ, चार से कट जाएगा कितना बार में, पचास किलोमीटर। तो स्कूल से घर से कॉलेज की दूरी कितना था, पचास किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। बोला निम्नलिखित में से कौन सी संख्या बयालीस से पूर्णतः विभाज्य है। चलिए बोला कि बयालीस से पूरा पूरा कटने वाला होना चाहिए, विभाज्य होना चाहिए। चलिए देखिए हम लोग को दिया बयालीस से, हम बोले अगर बयालीस से विभाज्य बोला है तो बयालीस कहने का मतलब कि वो संख्या छः से भी कटेगा और सात से भी कटना चाहिए। बयालीस से अगर विभाज्य है तो छः से भी कटना चाहिए और सात से भी। छः से अगर हम देखें तो छः से कटने के लिए दो और तीन इससे कटना चाहिए। ऑप्शन हम लोग को देखिए दिया हुआ है two five two one two, second option है two five two four four, third option है two five two three two, last option है two five two four two. चलिए जैसे हम बोले कि अगर हम लोग को सबसे पहले क्या करेंगे, इसका चेक कर लेंगे कि अगर छः से कटने वाला है तो वो तीन से भी कटेगा। और तीन से कटने का हम लोग पढ़ चुके हैं कि तीन से कैसे कटता है, यदि सभी का योग तीन से कट जाए तो वो तीन से डिविजुअल है। हम लोग योग इसका डायरेक्ट नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम लोग देखेंगे कि दो और एक तीन खत्म। यहाँ से अगर हम देखें तो दो और दो चार और पाँच नौ, ये भी खत्म हो जाएगा, मतलब ये तीन से कटने वाला है। चलिए इसको अभी रहने देते हैं, आगे देखते हैं। हम बोले यहाँ पे अगर देखें तो पाँच और चार नौ खत्म, और यहाँ पे बच गया चार दो छः और दो आठ, मतलब ये तो नहीं बनेगा क्योंकि तीन से कटने वाला होना चाहिए।
तीन से ये तीन खत्म, देखिए दो दो चार और पाँच नौ खत्म, लेकिन दो बच गया तो ये भी कटने वाला नहीं है। आगे देखिए तो पाँच और चार, देखिए ये भी पाँच और चार नौ खत्म, दो दो चार और दो छः ये भी खत्म हो जाएगा। तो ये भी हम लोग का आंसर आ सकता है। देख लिए कि हम लोग के पास ऑप्शन कितना बचा, दो ऑप्शन बच गया, तो ये वाला हम लोग का पॉसिबिलिटी खत्म हो गया। अब आते हैं सेवन पे। अब हम लोग देखिए दो जैसे ही बचा है तो हम लोग डायरेक्ट क्या करेंगे, ये हम लोग का जो ऑप्शन बचा था टू फाइव टू वन टू था, ये ऑप्शन क्या था टू फाइव टू वन टू। अब डायरेक्ट हम लोग क्या करेंगे, इसका सात से डिवाइड कर लेंगे। सात से अगर डिवाइड दे तो जो सात से कट जाएगा वही हम लोग का आंसर हो जाएगा, क्योंकि दो है, दोनों में से कोई भी एक आ जाएगा। चलिए जब इसको देखते हैं कि सात से अगर डिवाइड देंगे तो सात या इक्कीस बचेगा चार, सात छक बयालीस, और बारह कभी भी सात से नहीं कटेगा, इसलिए ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर हो जाएगा। इसको भी चेक कर लीजिए कि सात से सात या इक्कीस बचा चार, सात छक बयालीस, सात छक बयालीस, तो ये कट जाएगा, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा टू फाइव टू फोर टू। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिंप्लीफिकेशन का है, दिया हुआ है। चलिए सबसे पहले हम लोग सॉल्व करेंगे इस जो ये लाइन जो दिया है ऊपर में, इसको सॉल्व करेंगे। तो नौ में से ये तीन चला जाएगा, कितना बचेगा छः। नौ में से पहले इसको घटा देंगे तो छः, और ये पंद्रह है और ये माइनस का छः, तो पंद्रह माइनस छः कितना हो जाएगा, बोलेंगे पंद्रह माइनस छः यानी कितना बचेगा नाइन। अब ये बीस में से जब नाइन जाएगा तो ये कितना बचेगा ग्यारह, और ये दस, ये दस में से माइनस ग्यारह यानी कितना बचेगा यहाँ पे माइनस एक, और यहाँ पे नौ है और ये ऑलरेडी माइनस में है तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी कि नौ प्लस एक कितना आ जाएगा आंसर दस। चलिए तो ये हो गया हम लोग का सेट खत्म। आज हम लोग इसमें इतना ही रहने देते हैं, अगला क्लास में हम लोग नेक्स्ट सेट देखेंगे इसके बाद का।